मैं स्वागत करता हूं। सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ेंगे मेरे साथ में। और आज जो मैं डिस्कस करने वाला हूं SSC CGL कैसे होगा क्लियर और कैसे आते हैं मैथ में फुल मार्क्स, कैसे लेकर आ सकते हैं आप प्री में अपने आ, पूरे में से पूरे मार्क्स आप सिक्योर कर सकते हैं। क्योंकि आ, आपको मैं सिंपली ये बताना चाहूंगा कि जो ये प्रिपरेशन का पार्ट है एसएससी का, ये एक पूरी चैन है। इस चैन में आपकी हर एक चीज जुड़ी हुई है, हर एक चीज जुड़ी हुई है। अगर आप प्री अच्छा करके आते हैं तो आपकी मेंस भी अच्छे होगा ही होगा, क्योंकि आपकी जो सब्जेक्ट्स हैं वो भी कॉमन होती हैं। आप जानते हैं कि आप यहां तो चार पढ़ते ही पढ़ते हैं प्री में, उसके साथ साथ मेंस में आपकी दो सब्जेक्ट होती हैं, मैथ और इंग्लिश। अलग कुछ भी नहीं होता। आप ये सोचिए कि मेंस का अलग सिलेबस है, बैंक की तरह नहीं देखने को मिलता। बैंक में प्री एग्जाम बहुत ज्यादा आसान होता है या इजीली करने वाला होता है, स्पीड पे काम करना है, और मेंस में वो पूरे कॉन्सेप्ट पे काम करवाते हैं, डीआई पर काम करवाते हैं, तो बिल्कुल अलग कॉन्सेप्ट हो जाता है। तो यहां थोड़ा सा चैलेंज इस बात पे कम है। अब आपकी बात की जाएगी कि कैसे एग्जाम क्लियर होगा, आपको क्या माइंडसेट रखना है। मैंने आपको हमेशा से समझाया है कि अगर आप दोहरी मानसिकता के व्यक्ति हैं, दोहरी मानसिकता क्या है कि यार मैं पढ़ लूं, पढ़ना शुरू कर देता हूं, और जिस दिन पढ़ना शुरू करते हो उस दिन आप ये सोचने लग जाते हो कि खत्म कब होगा। ये आपको इफेक्ट करता है, आप इससे आगे नहीं बढ़ पाते हो। सबसे पहले आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है, क्या क्या आपका एग्जाम क्लियर करने के लिए जरूरी पॉइंट है, उनके बारे में डिस्कशन करते हैं। आ जाइए। सबसे जरूरी चीज आपको पहले समझना होगा कि आपकी सब्जेक्ट्स कौन कौन सी हैं। आपकी देखो एक मैथ सब्जेक्ट है, आपकी एक रीजनिंग है, और आपके सामने आता है आपका जनरल अवेयरनेस, जिसको जीके करंट अफेयर सब है इसमें, जीएस जीके सीए सब कुछ है, ठीक है, स्टैटिक वाला पार्ट, ठीक है। और फिर आती है इंग्लिश। यहां इंग्लिश बैंक जैसी नहीं आती है, यहां फिक्स कॉम्प्रिहेंसिव पार्ट है और एक ग्रामर वाला पोर्शन है जो कि काफी वेटेज रखता है, active voice, passive voice, preposition, fix preposition, ये सब चीजें, ठीक है। तो सभी विद्यार्थी एक बार वीडियो को शेयर कर दें अपने अपने दोस्तों तक। मैं हर एक चीज क्लियर करूंगा कि किसमें क्या है, पिछला नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाऊंगा, हर चीज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अभी फटाफट से शेयर कर दें, मैं भी एक बार शेयर कर देता हूं वीडियो को। आ, सबसे पहले हर चीज डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए, अब हम बात करना चाहते हैं maths की। तो maths में अगर मैं सिंपली बात करूं तो अगर आप फर्स्ट टाइम अगर पेपर अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आपके एक बैकग्राउंड का बहुत इफेक्ट पड़ता है कि आप किस किस बैकग्राउंड से आते हैं। अगर आप मैथ के बैकग्राउंड से आते हैं या आप नॉन मैथ के बैकग्राउंड से आते हैं, आप दोनों में से आप चूज करिए आप कौन से बैकग्राउंड से आते हैं। देखो फर्क बहुत ज्यादा पड़ता है कि आपकी मैथ कैसी रही है गत वर्षों में, आप कितना अच्छा करके आ पाए हैं, पिछले वर्षों में मैथ में आप कितने अच्छे रहे हैं, उन पे भी उन पे भी बहुत सारी चीजें इफेक्ट होती हैं। और आपको मैं कहूं कि अगर आप मैथ बैकग्राउंड से हैं तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा पॉजिटिव रहता है। अगर आप नॉन मैथ बैकग्राउंड से हैं तो थोड़ी सी नेगेटिव पॉइंट आपके सामने ये आ जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी प्रिपरेशन को अच्छा नहीं कर सकते, आपकी ये पोर्शन ज्यादा अच्छा रहेगा। तो देखो हमेशा जो भी एग्जाम होता है वो चारों सब्जेक्ट से लेकर चलेगा। आप चारों सब्जेक्ट में, हाँ आपकी चारों सब्जेक्ट में मैं ये कहता हूं कि आप हर सब्जेक्ट में अपना योगदान दें। जो मैथ फील्ड से होता है उसका जीके वाला पोर्शन या इंग्लिश वाला पोर्शन थोड़ा सा वीक रहता है, अक्सर देखा गया है। ऐसा नहीं है कि हर किसी का हो, अगर किसी का नहीं है तो वो तो खेल गया, उसका तो सिलेक्शन निश्चित है। अगर आप नॉन मैथ बैकग्राउंड से हो, मैथ अगर वीक है तो होप सो कि आपकी ये तीनों चीजें अच्छी हो, पॉसिबल चांस है। अगर आपका अच्छा नहीं है तो क्या चक्कर है सर, तब इससे कैसे निकले, हर चीज पे डिस्कशन हम शुरू करते हैं। अगर आप नॉन मैथ बैकग्राउंड से हैं तो आपको थोड़ा सा थोड़ा टाइम आपको ज्यादा लगेगा, और ये आप मान के चलना। तो आप कभी भी मैथ वाले बच्चे से कंपीट कंपीट मत करना, या जिसकी मैथ का बैकग्राउंड है जिसका, उससे अगर आप कंपीट करने लग गए तो आपको हमेशा डिमोटिवेशन लगता है, यार मैं तो कैसे कर पाऊंगा, कैसे नहीं कर पाऊंगा, ये सब चीजें। अगर आने वाले आपको पांच महीने में एग्जाम क्रैक करना है तो आपको सिंपल सी बात यही है, आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि आप हमेशा लिमिटेड कंटेंट की तरफ जाएं, लिमिटेड कंटेंट पढ़ें और उसी लिमिटेड कंटेंट का अनलिमिटेड रिवीजन करें। मेरी बात आपको समझ में आ रही है कि आप अगर पांच महीने में पढ़ रहे हैं तो पांच महीने में आप क्या कर लेंगे, आप मुझे बताइए। आप ये सोचेंगे कि मैं ये भी कर लेता हूं, मैं वो भी कर लेता हूं, ऐसा नहीं हो सकता डियर। आप किसी एक सब्जेक्ट पे रिलाय नहीं कर सकते किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए। अगर आप ये कर रहे हैं तो आप नहीं निकाल पाएंगे एग्जाम। तो मेरा सबसे पहला पॉइंट ये है कि अगर आप आने वाले पांच महीने में खुद को सिक्योर करना चाहते हैं कि यार मुझे सीजीएल निकालना है, और निकालना नहीं, हमें तैयारी करनी है। देखो आप ये मत सोच के चलिए कि यार मेरे को निकालना ही है, नहीं निकाल पाऊंगा तो क्या, अगला अटेम्प्ट है भाई, पहली बात। दूसरी बात क्या है कि आप उसी तरह से तैयारी करिए कि मेरे को तो निकालना है। क्यों? क्योंकि जब आप उस मेंटेलिटी या उस अप्रोच के साथ तैयारी करेंगे कि यार मेरे को तो पढ़ाई करनी है, मैं सीरियसली होकर पांच महीने या छह महीने पढ़ने वाला हूं, तो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ मिलेगा।
इस प्रिपरेशन एक जर्नी है और इस जर्नी में आज आप खड़े हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सक्सेसफुल हो गए। आप इस जर्नी में चलते जाएंगे, समझ में आता जाएगा, आगे और चलते जाएंगे, समझ में आता जाएगा, लेकिन यूं नहीं देखना है, चलना सीधा है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं ना? चलिए, तैयारी आपको सीरियस होके करनी पड़ेगी, तब जाके पार पड़ेगी। ये आप समझ लीजिएगा दिमाग में, अपने दिमाग में बैठा लीजिए आप। इंग्लिश जैसा कंटेंट है ये भी अल्टीमेटली फिक्स होता है। अब मैं आपको बहुत सारी चीजें ऐसी नहीं बताने वाला हूं जिससे कि आप डिस्ट्रैक्ट हो। मैं बहुत लिमिटेड चीज में खत्म कर दूंगा आपकी चीजें। सर क्या क्या करें आप बताओ। अगर आप नॉन मैथ बैकग्राउंड से हैं, अगर math background, non math background वाले सबसे पहले सेवंथ, एट्थ और नाइन्थ की एनसीईआरटी जिन्होंने आपने पढ़ा भी होगा उसे एक बार पढ़ लें, मतलब ऐसे ही रफली। ऐसा क्यों पढ़ें सर हम? वो आपको बस देखना है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप पढ़ने उसी से बैठ जाओ, ना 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 ना। अगर आप शुरुआत कर रहे हो ना, जैसे कि आप किसी कोर्स में जुड़ रहे हो मेरे साथ या कहीं पर भी जुड़ रहे हो, तो ऐसा नहीं है कि आप ये सोचने लग जाओ कि यार मेरे को पहले दिन से सब आ जाएगा, नहीं आता। और टीचर भी जो पढ़ा रहा होता है ना सीजीएल, वो ये सोचकर पढ़ाता है कि यार मेरे को तो बच्चे का सिलेक्शन दिलवाना है, तो वो क्वेश्चन उसी हिसाब से करवाता है। अब वो कनेक्ट तो कर नहीं पाता बच्चे से। अब नया बच्चा है, उसमें हो सकता है कि रिपीटर वाला भी बैठा हो उसी कोर्स में, हो सकता है कि एक बच्चे को सब कुछ आता हो, एक बच्चे को कुछ ना आता हो, तो टीचर अपना एक कंटेंट देता चला जाएगा और जो नॉन मैथ बैकग्राउंड से वाला बच्चा है वो दबता चला जाएगा। फिर उसको लगेगा कि अपने बस का नहीं है बॉस। तो ऐसा नहीं सोचना है। पहली चीज, आप अगर नॉन मैथ बैकग्राउंड से हैं तो थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा, ये बात अपने दिमाग में रखना। आप इनसे कंपैरिजन पहले दिन से करने लग जाओगे, यार ये तो जवाब दे रहा है मैं तो दे ही नहीं पा रहा, ये तो जवाब दे रहा है मैं तो दे ही नहीं पा रहा। थोड़ा सा क्या होता है माइंड सेट में भी फर्क होता है ना, तो वो फर्क आपको दिखेगा स्टार्टिंग में, बाद में तो हो सकता है कि आप बेहतर बन जाएं। ठीक है भाई साहब, चलिए थोड़ा सा गो थ्रू कर लेना कि यार ये कंसेप्ट है, अच्छा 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 अच्छा, ठीक है। उससे क्या होता है, आपको जो आप चीज पढ़ी हुई होती है ना पहले सेवंथ एट्थ नाइन्थ में, वो दोबारा से अगर आप देखते हो तो वो आपको दिमाग में रहती है, आप देख सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। ठीक है, इनका जीके अच्छा होगा तो आप ये कोशिश करें कि अगर मैं इनसे दो चार नंबर, पांच नंबर, दस नंबर कम भी रह जा रहा हूं तो मुझे वो नंबर यहां कवर करना है अगर मेरा ये पोर्शन अच्छा है, मुझे वो नंबर यहां कवर करना है मेरा अगर ये पोर्शन अच्छा है। तो आप बिल्कुल भी ये ना सोचे कि अगर आपकी मैथ वीक है तो आप सिलेक्शन नहीं ले सकते। मैथ एक जरूरी हिस्सा है, ये बात मैं कहूंगा, क्योंकि प्री निकालना बड़ा टास्क कभी भी नहीं रहा है और ना रहेगा। प्री बहुत सारे निकालते हैं, माना बड़ा टास्क तो मेंस में आएगा। तो मैथ एक जरूरी पोर्शन इसलिए भी रह जाता है क्योंकि मेंस में ये 200 नंबर का आने वाला है, तो वहां तो फिर आपको करना ही पड़ेगी ना मेहनत, है ना। चलिएगा, ठीक है भाई, ये बात आपको समझ में आई। सर आप करें क्या ये बताओ, ये लिमिटेड कंटेंट का क्या लॉजिक है? लिमिटेड कंटेंट और अनलिमिटेड रिवीजन। अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो मैं एक ही चीज कहूंगा मेरे न्यू स्टूडेंट्स के लिए, पहला स्टेप, आपको कोई भी कोचिंग ज्वाइन करनी है आप कर लेंगे, लेकिन आप अगर कर रहे हैं तो आप अपनी स्टडी को बहुत कंसाइजली लेके चलें। एक एक टीचर से पढ़ें, ओनली वन टीचर। आपको टीचर रोज चेंज नहीं करना, एक ही टीचर से पढ़ना है अगर आप कोई भी कोचिंग में जुड़ रहे हो तो, पहली चीज। दूसरी चीज, टीचर बार बार नहीं बदलने हैं ना। दूसरी चीज, अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो आपको क्या ध्यान रखना है कि सिलेबस कंप्लीट हो पहले तो, क्योंकि जब यही कंप्लीट नहीं होगा तो कॉन्फिडेंस क्या खाक आएगा। अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो शुरुआत में जो मॉक टेस्ट नाम की जो चीज होती है स्टार्टिंग में ना लगाएं, क्योंकि जब कंप्लीट ही नहीं है तो लगाकर क्या आप क्या कंपैरिजन कर लोगे, किससे कंपैरिजन करोगे आप? हाँ, शुरुआत में मॉक टेस्ट ना लगाएं। सर क्यों ना लगाएं? अरे भाई कंप्लीट ही नहीं है तो काहे काहे का मॉक टेस्ट भाई? टाइम वेस्ट, दिमाग खराब, दूसरे से कंपैरिजन कर करके तुम ऐसी बुद्धि खराब हो जाएगी तुम्हारी कि तुम कुछ पढ़ ही नहीं पाओगे भाई। तुम अपने आप को पहले अवगत करके रखो कि भाई मैं इतना पानी में हूं, इतने पानी में रहकर मैं काम करूंगा, मेरे को जो अभी नजर आ रहा है, बच्चे की बात कर रहा हूं, मेरे को जो अभी नजर आ रहा है मैं उतना कर सकता हूं बस, अब वही करना है आपको। आप ये सोचो कि यहां पर ये मटेरियल है, यहां पर ये मटेरियल है, यहां पर ये मटेरियल है, ये फ्री बांट रहा है, ये फ्री बांट रहा है, ये दे रहा है, ये कोर्स है, ये पेड कोर्स है, ये पेड कोर्स है, ये अच्छा टीचर है, ये अच्छा टीचर है, ये अच्छा टीचर है, ये अच्छा टीचर है। हर किसी के बच्चे के कोई ना कोई अच्छे टीचर होते हैं। आप इकलौते हो, सब आपके दोस्त हैं, कोई कहेगा भाई इससे पढ़ ले, कोई कहेगा इससे पढ़ ले, कोई कहेगा इससे पढ़ ले, कोई कहेगा इससे पढ़ ले। आप किससे पढ़ना चाहते हो वो आपको डिसाइड करना है। हर किसी को लगता है यार ये बेस्ट है, यार ये टफ कराएगा तो ये बेस्ट हो गया, अरे यार इसको एक्सपीरियंस है तो ये बेस्ट हो गया, अरे यार ये सारा क्वेश्चन करा देता है ये बेस्ट हो गया, अरे यार इसके क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं ये बेस्ट हो गया, अरे यार देखो ये मेंस की भी तैयारी करा देता है ये बेस्ट हो गया। बस अब उस नए बच्चे की बुद्धि काम नहीं कर रही है भाई, वो मेरे लायक है या नहीं है, मेरे लिए क्या है, मैं मैं मेरे को तैयारी कौन कराएगा? तुम तो तुम तो छह छह अटेम्प्ट दे देकर बैठे हो भाई, तुम छह सात अटेम्प्ट देकर बैठे हो। अब उस छह सात अटेम्प्ट देकर कर कोई, कोई टीचर बच्चा कोई बैठा है तो उसको तो कोई भी टीचर पढ़ेगा, उसको सब समझ में आएगा, लेकिन आपकी स्थिति तो बिगिनर है ना भाई। आप आप कैसे डिसाइड कर सकते हो यार, उससे कैसे कंपैरिजन कर सकता है और वो कैसे कर सकता है कि ये अच्छा पढ़ाता है। मेरे को भिंडी अच्छी लगती है, किसी को नहीं लगती होगी।
लॉजिकल बात है, मतलब हर किसी को उसका टेस्ट पसंद आए ये जरूरी नहीं है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि सबसे पहले आप चुने कि आपको किससे पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, पहली बात। और जब पढ़ना आप शुरू कर दे रहे हैं तो कंसिस्टेंट रहना है, तो आप ऐसे टीचर को अवश्य पकड़ें जो आपका हाथ ना छोड़े। दूसरी बात, ठीक है, हाँ भाई ये सिंपल सी बात है, ऐसा नहीं है कि यार देखो क्या होता है कुछ टीचर मतलब होता है यार ठीक है यार नाम है यार सीजीएल है भाई बहुत बढ़िया नाम है, लेकिन नाम ही काफी नहीं है। अगर आप उस तरह का काम कर रहे हैं तो वो काम आपका महत्वपूर्ण होना चाहिए। बच्चे को कंटेंट शुरुआत में देने से ज्यादा अच्छा है आप उसे एंड तक लेकर जाएं, उसके लिए हर चीज वो करें जिससे कि आप खुद पेपर देने जा रहे हैं, ऐसा आपको बच्चे के साथ रिएक्ट करना चाहिए। ठीक है my dear, तो नए बच्चे को हमेशा याद रखना है कि शुरुआत में कोई मॉक टेस्ट से कंपैरिजन ना करे। सबसे पहला काम सिलेबस कंप्लीट करना, एक सिंगल कोचिंग और सिंगल टीचर से पढ़ना। जैसे कि मतलब मैथ अगर किसी एक टीचर से पढ़ना शुरू कर दिया तो उसी से पढ़े एंड तक, ठीक है। दूसरे टीचर से पढ़ना शुरू कर दिया जीके तो उसी से पढ़े एंड तक। जीके खुद भी पढ़ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप ये भी आदत मत बनाओ अपनी कि यार अब तो मैं जो भी चीज करूंगा वो ऑनलाइन ही करूंगा भाई, मेरी जिंदगी में सिर्फ यही है, ऐसा नहीं है भाई। आप जीके जैसे पोर्शन को अगर आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो, जो कि आजकल बहुत कम बची है लोगों में, तो मैं यही कहूंगा कि सेल्फ स्टडी पर भी आप फोकस करें, वरना एग्जाम हॉल में दिक्कतें आती हैं कि यार क्वेश्चन पढ़ा तो था, कैसा क्वेश्चन था, एबीसीडी क्या था। अगर आपके पास दिमाग में थ्योरी होगी तो आप, आप ईयर्स भी आप कैलकुलेट कर पाएंगे। ठीक है, पिंकू कह रहा है सर मैथ के लिए कोई अच्छे से टीचर बता दो। <laughs> अरे भाई मैं ही मैथ पढ़ाता हूं, है ना। चलिए आइए, ठीक है, अब अगले पॉइंट पर डिस्कशन करते हैं। सर नए बच्चे के लिए और क्या हो सकता है? नए बच्चा सबसे पहले कहां फोकस करेगा? मैथ हो गया, जीके जीएस हो गया, इंग्लिश हो गया और रीजनिंग हो गया। नया बच्चा क्या कर सकता है पांच महीने में? आप कहो अरे यार ये कर जा, ये बुक कर जा, ये बुक कर जा, ऐसे कर जा, ना भाई ना। सिंपल लॉजिक बताता हूं। आप 2021 का जो पेपर हुआ है, 2020 का जो पेपर हुआ है, 2021 और 2020 केवल वही पीवाईक्यूज करें चैप्टर वाइज, अगर मैथ की बात कर रहे हैं।
जीके जीएस में देखें कि किस पैटर्न पर जीके जीएस पूछा गया, स्पोर्ट्स से कितने क्वेश्चन आए, बुक से कितने क्वेश्चन आए कि भाई किसने कौन सी बुक लिखी है, हिस्ट्री से कितने आए, ज्योग्राफी से कितने आए, इकोनॉमिक्स से कितने आए, करंट अफेयर से कितने आए, जनरल साइंस से कितने आए, स्टैटिक जीके से कितने आए, फर्स्ट वुमेन, अभ्यारण्य, बहुत सारी चीजें, स्पोर्ट्स, क्रिकेट में कितने खिलाड़ी होते हैं, गोल्फ में कितने खिलाड़ी होते हैं, ये ये अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, कौन से प्रदेश में स्थित है, फलाने कंट्री की क्या करेंसी है, ये सब चीजें फिक्स रहती हैं भाई। तो ये जीके जीएस में आपको ये दिमाग लगाना है। इंग्लिश में भी आपको सेम वही काम करना है, पीवाईक्यूज करने हैं, कैसा पैटर्न रहा 2021 और 2020 के। और रीजनिंग में आप 20, 21 और 22 तीनों के पेपर आप लगाकर जा सकते हैं, और तीनों जो अलग अलग साल पेपर हुए हैं उनको, ठीक है। बस बिगिनर्स शुरुआत में जो भी लेटेस्ट ईयर आप पेपर देते हो उससे तीन साल पहले के आप पेपर लगाएं। सही सलाह दे रहा हूं मैं, वही बता रहा हूं जितना आप कर सकते हैं पांच महीने में। आप इतना कर लेंगे ना तो आप लाखों बच्चों से पहले ही आगे निकल जाएंगे। कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं पालना। मैं बता रहा हूं यार, पचास लोग पचास चीजें बेचेंगे आपको, क्योंकि उनका जा क्या रहा है, भविष्य तो आपका लगा पड़ा है, किसी और का कुछ जा रहा है क्या? नहीं जा रहा। मैं तो सिंपल सी एक बात कहता हूं कि अगर सबसे पहला देखो, बिगिनर्स के लिए कुछ पॉइंट्स मैंने क्लियर कर दिए। अगर आप शुरुआत कर रहे हो और अच्छे मार्क्स लाना चाहते हो ना, फुल मार्क्स भी आएंगे इन्हीं चीजों को करने से ही आएंगे। आप अपने सिलेबस को कंप्लीट करो, मॉक टेस्ट शुरुआत में ना लगाओ, आपको कोई मतलब नहीं है मॉक टेस्ट से। क्या करोगे लगाकर जब सिलेबस ही कंप्लीट नहीं होगा तुम्हारा, ठीक है। उसके बाद में मैथ, रीजनिंग, जीके, इंग्लिश का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाओ पिछले तीन साल के, बस चैप्टर वाइज लगाओ, मिक्स प्रैक्टिस करो, खत्म काम। ये सिंपल सी स्ट्रेटेजी एग्जाम क्रैक करने की, अगर आप बिगिनर हैं तो। अब आप मुझे बताओ कितना क्लीन है आपके दिमाग में सिस्टम। ये कर लिया ना तुमने तो तुम नहीं रुकने वाले हो यार, नहीं रुकने वाले हो। मैं तो सिंपल बता, अब मैं कितनी चीज बता दूं कि भाई देखो आपको फलानी बुक पढ़नी है पूरी जीके की, मैथ की आप ये बुक लगाकर जाओ, इंग्लिश की आप ये बुक लगा कर जा रहे हो। भाई महाराज पांच महीने हैं, सिलेबस कंप्लीट है नहीं, बुक लगाने बैठ जाऊंगा, पांच एक एक हजार पन्ने की बुक है, पांच सौ पन्ने की बुक है, कहां से करेगा बच्चा?
कुछ नहीं है, दिमाग में बिल्कुल क्लैरिटी रखिए, अच्छे से सिलेबस कंप्लीट करिए, काम खत्म हो जाएगा आपका। ठीक है my dear student, उम्मीद करता हूं मेरी बात समझ में आ गई। पेपर भाई ऑनलाइन ही होता है अब सारा, ठीक है। हाँ, समझ में आ गई बात मेरी, स्ट्रेटेजी समझ में आ गई पूरी, कैसी लगी जल्दी से बता दो। साथ के साथ मेरे साथ जुड़ने का आपके पास एक मौका भी है, मेरा एक कंप्लीट बैच भी आ रहा है, अगर आपको जुड़ना है तो मेरे साथ जुड़ जाना। मेरे बैच में मैं टारगेट कर रहा हूं दिसंबर, दिसंबर तक मैं उस बैच को खत्म करूंगा, जिससे कि आपके एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स लेकर आए। मैं, मेरा maths का बैच है जिसका नाम है रैंकर्स बैच, ठीक है। दस तारीख को ये लॉन्च होगा, रैंकर्स बैच दस तारीख को ये लॉन्च हो जाएगा और आप इसमें मेरे साथ कंप्लीट मैथ पढ़ेंगे। पहले मैं एडवांस शुरू करने वाला हूं कंप्लीट मैथ, जिसमें फर्स्ट हम एडवांस मैथ पढ़ने वाले हैं, उसके बाद हम अर्थमेटिक कवर करने वाले हैं। फोकस सिंपल रहेगा। अगर आपका, मेरा उद्देश्य मैं बता देता हूं, मेरा यूएसपी सिर्फ इतना सा है कि मैं पेपर में क्वेश्चंस को लाने में सक्षम हूं, कि पूरे की पूरा पेपर जो होगा वो आपको अपनी क्लास से ही देखने को मिलेगा, उसी के ओरिएंटेड मैं पढ़ाता हूं, ठीक है। और बिगिनर्स के आगे जो बिगिनर नहीं है, जो बार बार पेपर दे रहे हैं, उनके लिए उसी के साथ में कैच द मैथ मिलने वाला है। किन किन को पता है कैच द मैथ के बारे में? ये कैच द मैथ मिलेगा, ये अभी चल रहा है, डेली सुबह नौ बजे एक प्रैक्टिस Session होता है। ये कहां होता है? अनअकैडमी पर होता है। सर बाकी सब्जेक्ट का क्या? तो जब आप मेरे इन बैचों से जुड़ेंगे तो आपको इंग्लिश, रीजनिंग और जीके जनरल अवेयरनेस के कंप्लीट बैच आपको मिलने वाले हैं। इसी में ही कोई अलग से फीस नहीं देनी है, ठीक है, कोई अलग से नहीं देना है, ये आपको है, और वो भी इंडिया की बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा, जिनसे आप घर बैठे कभी जिंदगी में नहीं पढ़ सकते हैं। बाहर आएंगे ज्यादा सब कुछ हो जाएगा। सच बोल रहा हूं, कुछ मत करना सिवाय आप अगर ऑफलाइन जा रहे हैं तो टाइम वेस्ट के कुछ नहीं होगा। तुम छह महीने में बस इतना सीख पाओगे यार मैं तो बस कोचिंग की थी यार, बस। उसके बाद पढ़ना तुम्हें खुद ही है, और खुद पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका है घर पर पढ़ो, अच्छा पढ़ो, अपडेशन पढ़ो, हर चीज नया कंटेंट पढ़ो, वही चाहता हूं मैं आपसे। मेरा ये बैच है रैंकर्स बैच, इसका नाम है। मजा नहीं आए तो फिर कहना आप, एक नंबर चीज मैं पढ़ाने वाला हूं आपको, मैं इतना ही कह सकता हूं। SAHIL10 कोड आपको लगाकर मेरे बैच से जुड़ना है। सर इसमें SAHIL10 का क्या रोल है? क्योंकि अगर मैं इस नए बैच को बना रहा हूं तो जितने भी बच्चे इस कोड को लगाकर जुड़ेंगे तो वो उसकी मैं शीट बन जाएगी। उन बच्चों को फिर ऑब्वियस सी बात है कि अलग से हम जोड़ेंगे, है ना, डिस्कशंस होते हैं बहुत सारे। तो SAHIL10 कोड लगाकर जितने भी बच्चे जुड़ेंगे उनका मुझे पता रहेगा। सारी सब्जेक्ट्स आपको मिलने वाली हैं, सारे एजुकेटर्स आपको मिलने वाले हैं, सारी सब्जेक्ट एंड सारे एजुकेटर्स। सर कैसे जाना है अनअकैडमी पर, मैं बता देता हूं। अनअकैडमी लर्निंग ऐप को आप डाउनलोड कर लेना, उसके बाद एसएससी एग्जाम्स पे चले जाना, गेट Subscription पर चले जाना, फिर 24 महीने का Subscription लेना है आपको। सर 24 महीने का क्यों? क्योंकि मिनिमम प्राइस में है। और यहां SAHIL10 as a code आपको लगाना है, बस अप्लाई कर देना, डिस्काउंट आपको मिल जाएगा तुरंत। और मेरे साथ आस्क के डाउट, यानी कि कोई भी डाउट आए तो आप फोटो खींच के डाउट भी पूछ सकते हो, ये भी बढ़िया सुविधा है यहाँ पर। आप जैसे कोई भी आपको डाउट आया, मान लो किसी भी किताब का, आपने फोटो खींची, वो डाउट डाल दिया, तुरंत एक वीडियो सॉल्यूशन आ जाएगा उसका, ठीक है। अच्छा फीचर है आस्क के डाउट फीचर में। साथ के साथ टेस्ट सीरीज, आइकॉनिक फीचर, सब कुछ आपको मिलेगा। आप क्लास में बात कर सकते हैं मेरे से भी, कोई डाउट आए कुछ भी आए तो, ठीक है। तो बस आपको ज्वाइन करना है। समझ में आ गई बात सर? और कोई आसान तरीका ज्वाइन करने का? हाँ आसान, देखो मैं टाइम रख रहा है मैंने, रैंकर्स बैच का जो टाइम है ये टाइम रहेगा। मैं आपको दो चीजें देने वाला हूं रैंकर्स बैच में, दो चीजें मिलेंगी आपको। मेरा जो टाइम है वो रहेगा दोपहर दो बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक, डेढ़ घंटे का ये बैच है। दोपहर दो बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक रहेगा, डेढ़ घंटे का ये बैच रहेगा। हर तीन क्लास के बाद एक डाउट Session रहेगा आपका, ठीक है। वो पूरी स्ट्रेटेजी मैं बताऊंगा जब एक स्ट्रेटेजी वीडियो लेकर आऊंगा ना कि हम कैसे कैसे पढ़ने वाले हैं। हर तीन क्लास के बाद डाउट Session रहेगा। फिर आपको रेज हैंड फीचर तो मिलेगा ही क्लास में बात करने का, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। और इसके साथ साथ एक कैच द मैथ अपना चलता ही है, वो सुबह नौ बजे चलता है सर, वो भी इसी में ही। हाँ, अलग से कुछ नहीं देना होता, इसलिए तो फायदा है। इंग्लिश भी, रीजनिंग भी, जीके भी सब आपको मिलेगी, ठीक है। अब सर क्या करें, ये देखो लिंक दिख रही है आपको चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स में एक लिंक दिख रही है, मैं उसको कमेंट में भी पिन करवा दूंगा। इस लिंक पे क्लिक करोगे तो सीधा आप अनअकैडमी पर चले जाओगे। मैं आपको दिखाई देता हूं, जैसे कि आपको मैं दिखा देता हूं, अभी तो मैं नोटिस भी दिखाऊंगा आपको। जेठालाल हमारी उसमें रहता ही है, देखो ये लिंक दिख रही है, इस लिंक पे क्लिक कर दोगे ना तो ये लिंक सीधा आपके अनअकैडमी पे रीडायरेक्ट हो जाएगी, जहां आपको दिख रहा है एसएससी एग्जाम नॉन टेक्निकल और रेलवे एग्जाम का Subscription आप ले लेना। एक्सेप्ट कुकीज पे चले जाना, आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो और आइकॉनिक Subscription ले लेना। प्राइस हाइक होने वाली है दस तारीख को, है ना, प्राइस हाइक दस अगस्त को होने वाली है, उससे पहले ही आप Subscription ले लें। और सबसे अच्छा फायदा पता है क्या है, SAHIL10 इस लिंक पर ऑलरेडी है, तो आपके पास देखो SAHIL10 लगाओगे तो प्रोसीड टू पेपर जाकर सीधा आपकी जो प्राइस है वो कम हो जाएगी।
सीधा प्राइस कम हो जाएगी, आपको आराम से Subscription मिल जाएगा। अपना मोबाइल नंबर डाल के आप Subscription ले सकते हो। SAHIL10 आपको कोड लगाना है, जब आप SAHIL10 लगाओगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा पूरा का पूरा। समझ रहे हो मेरी बात? SAHIL10 as a code लगाकर मेरे साथ साथ अन्य सभी टीचर्स की क्लास भी आपको मिल जाएगी। ठीक है my dear? हाँ, इसमें सब है, सारे टीचर्स हैं, सब कुछ है, है ना। चलिए, तो ये सारी की सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अगर आप एक जगह पढ़ना चाहते हैं, शांति से पढ़ना चाहते हैं, बिना किसी हेडक के, कोई ट्रांसपोर्टेशन खर्चा नहीं, कुछ नहीं, घर पे इंडिया की बेस्ट फैकल्टी से पढ़ने का आपके पास सुनहरा मौका है। ठीक है, हाँ, और जो बच्चे जुड़ चुके हैं उनको सब मिलेगा ही मिलेगा, तो चिंता ना करो, बढ़िया पढ़ाई करो। हाँ, बढ़िया तरीके से आपको सिलेक्शन की तैयारी करनी है। मैंने आपको बताया, अगर आप बिगनर हो तो चार पॉइंट का याद रखें, कोचिंग लें, एक ही टीचर से पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, लिमिटेड कंटेंट पढ़ें और बार बार उसी को रिवाइज करें। ये बहुत नीट एंड क्लीन स्ट्रेटजी है। सिलेबस कंप्लीट करें और मॉक टेस्ट अभी ना लगाएँ जब तक सिलेबस कंप्लीट ना हो जाए। जीके आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, उसी पर रिलाई करें। साथ के साथ प्रैक्टिस के लिए आप पीवाईक्यूज को कवर कर सकते हैं। बस, तो छह पांच महीने में इतना ही आप करेंगे तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं और पेपर भी निकलेगा। हाँ ठीक है, तो बस आप मेहनत करिए, मैं आपके साथ मेहनत कराऊंगा। और यहां यूट्यूब पर मैं जितने भी ये पेपर है ना, मैं खुद सॉल्व कराने वाला हूं, आपकी सहूलियत हो गई। लो, क्या बोलते हो, अब अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा? ये जितने भी पीवाईक्यू चैप्टर वाइज है या चैप्टर वाइज क्या, मैं तो मिक्स करा दूंगा, ठीक है, ज्यादा बेटर लगेगा शिफ्ट वाइज। तो ये हम पीवाईक्यू करने वाले हैं, ये मिक्स हम करेंगे, हर दिन का एक पेपर करेंगे यहां पर। यहां पर कहां पर? साढ़े बारह बजे यूट्यूब चैनल wifistudy पर रेगुलर। तो कितने लोग इस चीज के लिए भी एक्साइटेड हैं, जल्दी से मुझे बता दो। एक बड़ा सरप्राइज आप लोगों के लिए लाऊंगा, ये मैंने पहले ही बता दिया है, ठीक है। अर्थमेटिक भी साथ में चला, अरे नहीं अरुण, रायता फैल जाएगा। अगर आपको अर्थमेटिक पढ़नी होगी तो मेरे कोर्सेस में है वहां पर, है ना, तो आप पढ़ सकते हैं साइड बाय साइड। मेरे कोर्सेज में ऑलरेडी है, है ना, वहां रिकॉर्डेड कोर्स भी आपको मिलेगा और लाइव भी मिलेगा, तो दोनों से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है ना, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करता हूं स्ट्रेटेजी समझ में आ गई होगी, आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। और बस SAHIL10 कोड लगाकर जुड़ जाना, जिससे कि मेरे को पता लग जाए कि यार ये बच्चा जुड़ चुका है। लिंक मैंने आपको डाल रखी है, कमेंट में भी पिन करवा दूंगा, तरीका भी मैंने बता दिया है, ठीक है। और सब्जेक्ट कौन पढ़ाएंगे नाम तो बता दीजिए। हिंद मुरलीधर प्रजापति, सारे बेस्ट टीचर हैं इंडिया के। आप जब देखोगे अरे यार ये सर भी हैं, अरे यार ये मैम भी हैं, सब हैं वहां पर, है ना, आपको खुश हो जाएगा दिल, ठीक है। चलिए, तो take care, all the best, love you all. Bihar SSC के लिए पढ़नी है, सब हो जाएगा उत्तम। एक ही तो मैथ है, अलग अलग थोड़ी ना है मैथ यार।